हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise of chapter number 10 का क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं क्या है। Find a vector of magnitude 5 units. हमें ऐसा वेक्टर फाइंड आउट करना है जिसका मैग्नीट्यूड 5 यूनिट हो and parallel to the resultant of the vector A and B, और जो क्या हो, पैरेलल हो किसके, resultant of A and B के। तो कैसे फाइंड आउट होगा, बिल्कुल सिंपल तरीका है, ध्यान से देखो क्या करना है हमें। सबसे पहले हमें क्या करना है, resultant of A and B निकालना है। तो यहां पे क्या होगा हमारा, resultant of A and B कैसे निकलेगा, तो इनके रिजल्टेंट को हम किससे रिप्रेजेंट कर लेंगे, मान लिया सी वेक्टर। कैसे निकलेगा, ए प्लस बी करके, <clears throat> दोनों वेक्टर्स को ऐड कर दो, रिजल्टेंट हो गया। तो C vector is equal to किसके हो गया, ए वेक्टर क्या है हमारा two I plus three J minus K, plus में बी वेक्टर क्या है हमारा I minus two J plus K. तो यहां पे सी वेक्टर क्या आ गया, टू और वन क्या हो गया हमारा थ्री आई, थ्री जे और माइनस टू जे क्या हो गया प्लस का जे, माइनस के और प्लस के क्या हो गया zero K. This is the resultant vector of A and B. समझ में आ गया यहां तक। अब हमें क्या करना है, इस वेक्टर के पैरेलल वेक्टर निकालना है। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसका यूनिट वेक्टर फाइंड आउट कर लो। यूनिट वेक्टर कैसे निकलता है, C cap is equal to C vector divided by magnitude of C. किसी भी वेक्टर का यूनिट वेक्टर निकालना है मतलब उसका कैप निकालना है, तो कैसे निकलता है, वो वेक्टर और उसके मैग्नीट्यूड से उसको डिवाइड कर लो। तो क्या आएगा यहां पे, सी वेक्टर जो आया इसका, इसको तो हम एज it is लिख लेंगे three I plus J vector. इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। तो कितना आ गया यहां पे बच्चों, three I plus J divided by three का स्क्वायर क्या हो गया, नाइन प्लस वन। तो हमारा जो सी कैप आ गया वो क्या आ गया, three I plus J divided by under root nine plus one क्या हो गया, टेन। अब ये जो वेक्टर आया है बच्चों, ये होगा हमारा यूनिट वेक्टर, क्योंकि इसका अगर मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करेंगे ना तो मैग्नीट्यूड क्या होगा इसका, वन होगा। ये क्या निकला है हमारा, यूनिट वेक्टर निकला है जो कि इस वेक्टर के पैरेलल होगा। अब हमें मैग्नीट्यूड कितना चाहिए, फाइव यूनिट्स होना चाहिए। सिंपल है, हम क्या करेंगे, इस वेक्टर को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, vector having, vector having magnitude Five unit is equal to क्या होगा, five times of C cap. बस इसका मैग्नीट्यूड वन होगा, इसको फाइव टाइम्स बनाना तो फाइव से जस्ट मल्टीप्लाई कर देना, तो किसके इक्वल हो जाएगा, five into three I plus J divided by under root ten. तो मल्टीप्लाई करते हैं फाइव की थ्री से मल्टीप्लाई की तो फाइव थ्री जा क्या हो गया हमारा फिफ्टीन आई अपॉन में अंडर रूट टेन प्लस में five by under root ten into J. This is the answer. ये हो गया हमारा वेक्टर, जो कि क्या होगा, इस रिजल्टेंट वेक्टर के पैरेलल भी होगा और इसका मैग्नीट्यूड जो होगा वो क्या होगा, फाइव यूनिट होगा। ऐसे करना था। समझ में आ गया होगा क्वेश्चन कैसे करना है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जो भी पैरेलल वेक्टर निकलता है उसका मैग्नीट्यूड वन यूनिट होता है, तभी वो पैरेलल होता है। ये वन यूनिट है, हमें बनाना है फाइव यूनिट, तो इसको फाइव से जस्ट मल्टीप्लाई कर देंगे तो वेक्टर जो हमारा फॉर्म होगा उस वेक्टर का मैग्नीट्यूड होगा फाइव यूनिट और वो हमारा इस रिजल्टेंट वेक्टर के पैरेलल भी होगा। समझ में आ गया, क्लियर है? कोई भी डाउट लगे स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा। आप भी चैनल को ग्रो करने में हेल्प कीजिए। Thank you students for watching your channel Nexa classes.